बायोलॉजी का स्टूडेंट भी रहा हूं अपने समय में, पढ़ने की मैंने उसको कोशिश भी की है, तो कई चीज़ें मुझे स्मृतियों में भी हैं। बॉडी में तीन ब्रेन होते हैं। पहला न्यूरोसाइंस जो होती हैं वो आप ब्रेन को कह लीजिए, जो आपके दिमाग मस्तिष्क में ऊपर होती हैं। दूसरे न्यूरॉन्स जो होते हैं वो आपके हार्ट में रहते हैं। दिल में कोई संवेदनाएं पैदा होती हैं, कोई भावनाएं पैदा होती हैं, भाव पैदा होता है, कोई विचार पैदा होता है, उन न्यूरॉन्स का सीधा ब्रेन पर इफेक्ट पड़ता है। और तीसरे न्यूरॉन्स जो होते हैं, डॉक्टर्स इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं, मेरी बात को डॉक्टर समर्थन भी करेंगे, सुन रहे होंगे तो, कि सबसे ज़्यादा न्यूरॉन्स जो होते हैं वो पेट में होते हैं। मतलब जो पेट होता है वो आपके ब्रेन को कंट्रोल करके चलता है। अब पेट जो ब्रेन को कंट्रोल करके चलता है तो उसमें आप सोच सकते हैं कि ब्रेन, पेट जो है ब्रेन को कितना कंट्रोल करता है। आप आश्चर्य मानेंगे, 60 टू 90% ब्रेन को कंट्रोल करने का काम पेट का रहता है। 60 टू 90% ब्रेन को कंट्रोल करता है पेट, और पेट को जो कंट्रोल करता है वो होता है भोजन। भोजन के साथ भी एक बहुत बड़ी विचित्रता है कि जैसे स्त्री और पुरुष के संपर्क के पश्चात एक संतान पैदा होती है, ये दुनिया के सारे लोग जानते हैं। ये बात सही भी है कि जब तक फादर्स का डीएनए, डीएनए जो है वो मदर्स के ऊपर शिफ्ट नहीं होता है तो फिर एक संतान भी नहीं आती है। ये एक नैसर्गिक प्रक्रिया है जो लोग गृहस्थ आश्रम में रह करके करते हैं। लेकिन उसके उस विज्ञान को भी हमें समझना है कि कहाँ पर हम चूक कर देते हैं, कैसी चूक हो जाती है और हमारा पूरा शरीर खराब हो जाता है। महाराज यशोद चंद्रमती को समझा रहे हैं और उसी बात को मैं आपको आज के इन वैज्ञानिक शब्दों के माध्यम से समझाने की कोशिश कर रहा हूं। वहां चंद्रमती ने देखा कि यहां से कीड़े झर रहे हैं, तो रानी राजा से पूछती है, महाराज ये कीड़े पैदा कैसे हुए? राजा कहते हैं इसके पीछे भोजन कारण है। भोजन इतना दुर, दुर्दांत होता है? हाँ रानी, इसके पीछे भोजन कारण है। और आपके जीवन में भी जो आपको आ, Migraine होता है, आपको Sciatica होता है, आपको साइनस की प्रॉब्लम होती है, आपके जीवन में आपको स्किन डिसीज होती है, या फिर आपकी स्किन में चित्थे पड़ते हैं, या फिर मान लीजिए आप पहले बहुत सुंदर दिखते थे, धीरे धीरे आपकी बॉडी में, चेहरे में थोड़े छोटे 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 डॉट्स पड़ने लगते हैं, या फिर आपको Arthritis या जॉइंट्स का पेन हो जाता है। इसके लिए, इन सब चीज़ों के लिए एक <clears throat> शब्द है अंग्रेजी में, आप मतलब वैज्ञानिक या डॉक्टर्स लोग उसको जानते हैं, जिसको कहते हैं लिक्की गट। लिक्की गट आप समझते हो या ना समझते हो, मैं जानना नहीं चाहता कि आप भोजन तो करते हैं, लेकिन भोजन प्रॉपर रस में परिवर्तित हुए बिना भोजन रक्त में जब मिल जाता है तब लिक्की गट होता है। एक प्रक्रिया होती है बॉडी के अंदर, वो लिक्की गट में क्या होता है कि भोजन पूरा पका नहीं, भोजन से पूरा रस नहीं बना और भोजन रक्त में मिल गया। तो बिना पके बिना पचे हुए रक्त में प्रवाह में जाने वाले भोजन के माध्यम से इस तरीके की दुर्दांत अवस्थाएं, चाहे वो Sciatica की हो, साइनस की हो, ओरल प्रॉब्लम हो, मुंह से बदबू आना हो, आंख के अंदर ऊपर जाले पड़ना हो, स्किन डिसीज होती हो, Arthritis होता हो, या cancer होता हो, या फिर आपको <clears throat> dengue हो जाता हो, इन सब चीज़ों के लिए लिक्की गट बहुत ज़्यादा काम करता है। और बॉडी कैसे रेजिस्टेंस पावर मेंटेन करती है, कैसे संतान एक पैदा होती है, ये हम पूरी दुनिया के लोगों को बहुत अच्छे तरीके से समझना और जानना होगा। आवश्यक है बंधुओं आज की डेट में कि आपको ये तो पता है कि फादर्स और मदर्स के कॉम्बो पैक से ही एक संतान आती है, ठीक बात है, इतनी सी बात तो आप जानते हैं। आप ये भी जानते हैं कि जब पिता के शरीर से निकलने वाले वीर की शक्ति माता के गर्भ में स्थापित होती है तो सिर्फ वो वायरस ही यहां से वहां नहीं जाते, उसके साथ बहुत कुछ यहां से वहां ट्रांसफर होता है। क्या क्या ट्रांसफर होता है आप देखिए कि पिता का चेहरा, पिता के बालों का कलर या हेयर स्टाइल्स, पिता की हाइट, पिता के जेनेटिकल सिंड्रोम्स में बने हुए जो भी रोग होते हैं वो, जैसे मान लीजिए हार्ट डिसीज है या फिर डायबिटिक है या फिर कोई और चीज़ें हैं, आर्थो है, तो ये सब चीज़ें उस वीर की शक्ति के साथ ही उस बालक के अंदर चली जाती है। हाइट चली जाती है, पर्सनालिटी चली जाती है, आवाज़ चली जाती है, चेहरा चला जाता है, जीवन शक्ति चली जाती है। जीवन की आयु के भी कई वर्षों को निश्चित करने के लिए जो है ये जेनेटिकल सेंट्रिकल सिंड्रोम्स आपके जीवन में काम करते हैं। लेकिन सिर्फ डीएनए ही काम करता है ऐसा नहीं है। ये डीएनए आपकी बॉडी का स्ट्रक्चर खड़ा करता है, लेकिन बॉडी का स्ट्रक्चर खड़ा करने के बाद जो स्ट्रक्चर चंद्रमती चाह रही थी कि हमें एक पुत्र चाहिए, तो महाराज यशोद इस बात को समझते हैं कि इसको बॉडी स्ट्रक्चर तो चाहिए है, लेकिन अंदर का स्ट्रक्चर तो मुझे खड़ा करना है। उसके लिए धातु शोधन की प्रक्रिया, भोजन की शुद्धि की प्रक्रिया महाराज यशोद रानी चंद्रमती को समझा रहे हैं। वो कैसी प्रक्रिया है आप उसको देखिए, बड़ा आश्चर्य और अद्भुत है, आपको बहुत आनंद आएगा कि आपने संतान पैदा कर दी, संतान जो दिख रही है, जो ये बॉडी फिजिक दिख रही है, ये ठीक बात है कि ये डीएनए से बनी हुई है, लेकिन ये डीएनए से बनने के बावजूद डीएनए से ऑपरेटिंग नहीं है। ऑपरेट डीएनए से नहीं होती, ऑपरेट होती है वो आरएनए से। डीएनए का फुल फॉर्म क्या है? तो यहां पर डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड डीएनए और राइबोन्यूक्लिक एसिड आरएनए।
तो जो डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड है ये राइबोन्यूक्लिक एसिड से मेंटेन होता है। ये राइबोन्यूक्लिक एसिड कैसे बनता है पेट के अंदर, इसको जानकारी हमारे लिए बहुत जरूरी है कि पूरी बॉडी में डीएनए का काम सिर्फ एक परसेंट है। कितने परसेंट? ओनली वन परसेंट। 99% आरएनए वर्क करता है। और वो जो आरएनए है वो आरएनए लाइफ में पेट में जाने वाले भोज्य पदार्थों के ऊपर डिपेंडेंट होता है। मान लीजिए आपकी भोजन शैली जो है वो एनिमल बेस्ड है, एनिमल बेस्ड भोजन है आपका। मान लीजिए आप कोई मांसाहारी भोजन को करते हैं, या फिर आप कोई जंक फूड खाते हैं, या फिर आप मान लीजिए कि आप प्रदूषित पानी पीते हैं, या फिर आप नल का पानी पीते हैं, या फिर आप जो है वो अनहाइजेनिक एनवायरनमेंट में भोजन करना पसंद करते हैं। अनहाइजेनिक एनवायरनमेंट आपने देखा होगा प्राय करके नाली के ठेले के ऊपर जो डोसे के चाट के ठेले लगे होते हैं नाली के गटर के ऊपर, देखा है ना? तो वो क्या करते हैं, वो आपका पूरा एनवायरनमेंट जो है वो पूरा का पूरा प्रदूषित है। तो जब आपका भोजन एनिमल बेस्ड होता है, मान लीजिए आपने कुछ भी मांसाहार किया, तो दुनिया में जितने भी जानवर प्रत्येक दिन भोजन के लिए मारे जाते हैं वो सारे जानवरों की अलग-अलग वेदनाएं होती हैं, प्रत्येक जानवर की। मान लीजिए गाय मरी, या फिर मुर्गी मरी, या फिर बकरा मारा गया, बकरी मारी गई, या फिर ऊंट मारा गया, या फिर कोई और जानवर मारा गया, खरगोश मारा गया, चूहा मारा गया, तो जितने भी सुअर मारे गए, आप इन सब चीजों में आप कभी देखेंगे कि जितने जानवर आपके भोजन के लिए मारे जाते हैं उनकी वेदना का स्तर अलग-अलग होता है। कोई जानवर बहुत ज्यादा घृणा को लेकर के मरता है, कोई जानवर जो होता है बहुत ज्यादा रिवेंज को लेकर के मरता है, मतलब वो अटैक करना। देखा आपने कभी कोई गाय है, मतलब कसाई उसको हलाल करना चाह रहा है, मारना चाह रहा है, लेकिन गाय बहुत ज्यादा आक्रामक होकर के कसाई को मार रही है। आपने ये सीन यूट्यूब चैनल्स में या फिर रील्स वगैरह में देखे होंगे। आप इससे हमको बहुत कुछ सीखना है। आज आपको ये सीखना है कि जितने भी जानवर मारे जाते हैं उन सब की वेदना का स्तर अलग-अलग होता है। सारे जानवर की वेदना का स्तर अलग-अलग होने पर सारे जानवर के मांस के अंदर पैदा जनरेट होने वाला आरएनए भी अलग-अलग होता है। अब मान लीजिए कोई जानवर है वो अत्यधिक क्रोध में आकर के मृत्यु को प्राप्त हुआ, कोई जानवर है वो किसी मेंटल फोबिया में जाकर के मृत्यु को प्राप्त हुआ, कोई जानवर है जो हेल्पलेसनेस एक मेंटल सिंड्रोम के कारण कि मुझे कोई बचाने वाला ही नहीं है, मैं कोई मुझे बचा ही नहीं पा रहा है, मैं मर रहा हूं, इसको देख करके मृत्यु को प्राप्त हुआ। कोई जानवर है वो रिवेंज को लेकर के मृत्यु को प्राप्त हुआ। कोई जानवर है वो बहुत ज़्यादा एंगर होकर के मृत्यु को प्राप्त हुआ। कोई जानवर जो है वो अंदर दुख का वातावरण लेकर के प्राप्त हुआ। तो जैसे ही वो जानवर जिस तरीके का सोचता है, चाहे वो मुर्गी हो, बकरा हो, बकरी हो, हाथी हो, घोड़ा हो, चाहे गाय हो, चाहे बैल हो, चाहे भैंस हो, चाहे सुअर हो, चाहे वो खरगोश हो, चाहे वो ऊंट हो, कोई भी हो, प्रत्येक जानवर के मरते समय, मारते समय जब उसकी स्लॉटिंग की जाती है, उस स्लॉटिंग के समय उसकी पीड़ा का स्तर अलग अलग होता है, अलग अलग उसकी वेदना होती है। अगर आपको प्रत्येक जानवर की उस वेदना को देखना या समझना है तो एक 2018 में एक मूवी आई थी, डॉक्यूमेंट्री फिल्म है, डोमिनियन। डोमिनियन मूवी है, आप उसको देखिएगा बंधुओं। जो मांसाहार करते हैं उनको इस बात को देख करके सीखना और समझना होगा, शाकाहारी को भी सीखना होगा, क्योंकि उसी डोमिनियन मूवी के माध्यम से आपको ये बात समझ में आएगी कि किस तरीके के कॉम्प्लेक्स से वो बच्चा, वो छोटा सा जानवर, वो एक गाय या फिर वो एक मुर्गी जब मारी गई है आपके लिए खाने के लिए, चूंकि आप मांसाहारी हैं और आपको मांस पसंद है, तो आपको ये चीज़ भी पसंद है कि जानना होगा कि मांस जब प्रोड्यूस होता है, जब बनाया जाता है, उसको वॉश किया जाता है, उसको किल किया जाता है, उस समय उस व्यक्ति, उस जीव के अंदर उसके डीएनए के साथ जो उसके अंदर भय कॉम्प्लेक्स पैदा होता है, फोबिया पैदा होता है, उससे उसका आरएनए चेंज हो जाता है। जब उसका आरएनए चेंज हो जाता है, डॉक्टर्स इस बात को, मेरी एक एक बात को डॉक्टर्स बहुत अच्छे से समझते हैं, जानते हैं। आप किसी भी डॉक्टर से मिलकर के मेरी इस बात को प्रूफ करा सकते हैं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि मैंने ये सब्जेक्ट, अपने सब्जेक्ट को पढ़ा हुआ है, मैं इसको बहुत अच्छे से जानता हूं, मुझे ये बात आती है। तो आप किसी भी डॉक्टर से मेरी स्पीच को सुना करके क्लियरिफिकेशन भी करा सकते हैं, मुझे खुशी होगी। जब आप देखेंगे इस बात को कि राइबोन्यूक्लियर एसिड जो है, आरएनए जो है, किसी नॉन वेज खाने वाले व्यक्ति के अंदर, किसी वो गाय का मांस खा रहा है या फिर किसी मुर्गी या किसी और चीज को ले रहा है, तो वो जिस वेदना के स्तर के साथ मरी है, उस वेदना के स्तर के भाव, परिणाम और उससे जो जनरेट होने वाला माइक्रोसेल्स का जो बैक्टीरिया है वो उसके मांस में पैदा हो गया। अब वो मांस आपने अपने पेट के अंदर खाया, खाने पर जैसे आपने उसको पेट के अंदर डाला, तो मैंने आपसे कहा ना कि बॉडी में तीन ब्रेन होते हैं, तो जो सबसे ज्यादा 60 टू 90% आपका ब्रेन काम करता है वो आपके भोजन के ऊपर डिपेंडेंट है कि हमारा भोजन कैसा है, उससे डिपेंड करता है कि हम क्या सोचते हैं, क्या करते हैं। तो आप मान लीजिए आपने किसी क्रोध के आवेश में या रिवेंज को लेकर के कोई जानवर मर रहा है और उसका मांस आपने ले लिया, खा लिया, अब अंदर जो आरएनए गया है वो आरएनए आपके डीएनए के जेनेटिक कोड को चेंज कर देता है।
इस बात को डॉक्टर समझेंगे इस बात को कि आरएनए जो अंदर प्रोड्यूस हुआ है, जो अंदर राइबोन्यूक्लियर एसिड बना हुआ है, वो आपके डीऑक्सी राइबोन्यूक्लियर एसिड को पूरा चेंज कर देता है, वहां पर ऊर्जा भेजना बंद कर देता है, संदेश देना बंद कर देता है, और सबसे बड़ी बात, भोजन को पचाना, पाचन अपचन की प्रक्रिया को वो बंद कर देता है। और जैसे ही वो आरएनए चेंज होता है तो ये आरएनए कितना कैसा होता है, तो आप आश्चर्य मानेंगे कि 300 प्रकार से लेकर के 10,000 प्रकार की आरएनए की प्रजातियां होती हैं, और जो एक बॉडी के अंदर मतलब 100 लाख करोड़, 100 ट्रिलियन, 100 लाख करोड़ के बराबर आरएनए अंदर होते हैं, और उनका प्रभाव 1 लाख करोड़ सेल्स के ऊपर होता है। मतलब 1 लाख सेल्स हैं आपकी बॉडी की, 1 लाख करोड़ सेल्स हैं, उसको संभालने के लिए 100 लाख करोड़ आरएनए आपके लिए काम कर रहा है। अब ये आरएनए आपके पूरे डीएनए सिंड्रोम को चेंज कर देता है, और जैसे आरएनए आपके पूरे डीएनए को चेंज करता है, वैसे आपकी सोच शक्ति खत्म होने लगती है, आपकी विचार शक्ति शून्य पड़ने लगती है, आपके अंदर आलस प्रमाद आने लगता है, आप कुछ चाहते हैं लेकिन आपको कुछ मिल नहीं पाता है। और ये घटना सिर्फ मांसाहार से नहीं होती, ये घटना जंक फूड से भी होती है, क्योंकि जंक फूड के अंदर जो प्रिजर्वेटिव डाले जाते हैं, वे सारे प्रिजर्वेटिव जो हैं बंधुओं, वो इन्हीं तरीके के एनिमल प्रोडक्ट से निकाले जाते हैं, जिसके लिए आपके हाथ में कभी ई बुक्स पड़ी होगी, आप लोगों ने देखा होगा, जिसमें ग्रीन सिंबल वाले ई बुक्स रहते हैं, जिसमें ई फोर्टीन चार सौ तीस नंबर है, तीन सौ दस नंबर है, तीन सौ उनहत्तर नंबर है, ऐसे पूरी नंबरिंग में लिखा हुआ है कि कौन सा नंबर वाला जो प्रिजर्वेटिव है वो किस चीज़ से जनरेट होता है। तो ये जो जंक फूड्स खाते हैं, ये जंक फूड आपके पेट में गए, ये जंक फूड आपके पेट में जाने के बाद वहां पर जो आरएनए बनाता है वो आरएनए आपके डीएनए को चलाता है, जिसके माध्यम से आपकी सोच समझ की शक्ति कुंठित होती चली जाती है। महाराज यशोद इस बात को कितने गंभीरता से समझते होंगे, उस समय का विज्ञान है, उस समय की शब्द शैली मेरे पास समझाने की नहीं है बंधुओं, समझने की तो है, लेकिन समझने के लिए आपके पास इन सब चीजों को जानना जरूरी है कि अगर आपकी बॉडी में Arthritis हो रहा है, आपकी बॉडी में मान लीजिए Sciatica हो रहा है, या फिर आपके मुंह से बहुत ज़्यादा गंदी बदबू आती है, या फिर मान लीजिए आपको स्किन डिसीज हो रही है, आपको ल्यूकोडर्मा हो रहा है, आपको मतलब सफ़ेद दाग हो रहे हैं, कोढ़ हो रहा है जिस तरीके का आप कहते हैं, या फिर आप मान लीजिए कि आपके बाल उम्र से पहले बहुत ज़्यादा सफ़ेद होने लगे हैं, इन सब चीज़ों के पीछे कारण है आपका भोजन। Migraine की प्रॉब्लम भी होती है, इन सब चीज़ों के पीछे आपका भोजन प्रॉब्लम करता है। वो भी कैसा भोजन, जो लिक्की गट होता है। लिक्की गट कैसा होता है कि खा तो लिया लेकिन उसका रस नहीं बना, और रस बने बिना वह भोजन रक्त के प्रवाह में मिल गया, तो उसकी जो डिसीज है वो आपकी बॉडी में बाहर दिखाई देती है।
और उसकी डिसीज आपकी बॉडी में तो बाहर दिखाई देती ही है, वो आपके अंदर के आपके जो आपका इमोशंस पावर है उसको भी डिस्टर्ब करती है। महाराज यशोद सोच रहे हैं ऐसा साहसी, धैर्यवान, साहसशील, उत्तेज, मतलब सौरवान, प्रज्ञावान, धैर्यवान, क्षमावान, ज्ञानवान, उत्साह से युक्त, निरोगी काया वाला मुझे एक पुत्र चाहिए। और महारानी जो चंद्रमती सोच रही है बस मुझे एक पुत्र चाहिए। मैं आपको फिर वो बात कहूं कि विचारों के एक से, आचारों के साम्य से संप्रेषण में निखार आता है। ये मूक माटी है बंधु, गुरुदेव ने अपने इस मूक माटी साहित्य में लिखी है, वरना विकार आता है। महाराज यशो सोचते हैं कि रानी चंद्रमती को मैं सब कुछ समझा दूं और अच्छे तरीके से इसको पहले संतान की उत्पत्ति के लिए इसको फिजिकली तैयार कर लो। तब वो महाराज यशोद उस बात को बता रहे हैं कि क्या होता है, जैसे आप मान लीजिए जो ये फास्ट फूड खाते हैं आप लोग, जो भी खाते हैं जिनको अच्छा लगता है, मल्टीनेशनल जितनी भी कंपनियां होती हैं बंधु, चाहे वो आपकी मैगी बिकती हो या फिर आपका मैकडॉनल्ड्स बिकता हो, पिज्ज़ा बिकता हो, बर्गर मिलता हो, या फिर आप किसी डोमिनोज में जाते हो, या फिर आप चाउमीन खाते हो, या पिज़्ज़ा बर्गर के साथ आप कुछ और चीज़ें लेते हो, पास्ता लेते हो, या फिर आप कोई चिप्स खाते हैं, या फिर पैक्ड फूड आइटम जो खाते हैं, इन सब चीज़ों में होता क्या है कि इन सब चीज़ों में जो आप खाने वाले पदार्थ होते हैं ये आपके बायोकेमिकल के कुछ स्टूडेंट्स हैं। बायोकेमिकल के स्टूडेंट जो होते हैं वो आपके टेस्ट बड्स को कैप्चर करने की टेक्निक जानते हैं। मान लीजिए आपने कोई चिप्स का पैकेट खाया, आप चिप्स खाने के बाद आपके मन के अंदर जो जैसे आपने खाया, खाते साथ ही जो आपने भोजन किया है उससे आपकी बॉडी के अंदर एक आरएनए बैक्टीरिया जनरेट हो गया, क्योंकि वो 300 से लेकर के 10,000 तक की प्रजातियां हैं और उसकी संख्या भी 100 लाख करोड़ तक हो सकती है। तो वो एक बैक्टीरिया जनरेट हुआ। अब बार बार वो बैक्टीरिया आपको अंदर से इंडिकेट करता है इस बात के लिए कि अब मुझे फिर से चिप्स खानी है। जैसे आपको आलू खाना है, या मान लीजिए आपको प्याज खाना है, या फिर मान लो आपको होटल का खाना है, तो ये आप इच्छा नहीं कर रहे हैं, आपके पेट के अंदर बैठा हुआ जो बैक्टीरिया है वो आपके दिमाग में जाकर के सूचना तंत्र को बार बार इस बात के लिए प्रेरित कर रहा है कि चलो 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 चलो, अब आपको क्या करना है, अब हमको एक आइसक्रीम ही खानी है, वलीना खानी है, चॉकोबार खानी है, रसबरी खानी है, कुछ खाना है, या फिर मान लीजिए हमको जंक फूड्स खाने हैं, या फिर हमको बालो होटल का ही खाना है, हमको किसी और जगह खाना है, उन सब के पीछे आरएनए काम करता है। मेडिकल साइंस इसको बहुत अच्छे से समझता है। वो आरएनए अंदर बॉडी में जनरेट हो गया, वो जनरेट होने के बाद आपकी पूरी बॉडी को, दिमाग को कैप्चर कर रहा है। मेडिकल बायोसाइंस के जो स्टूडेंट होते हैं उन्होंने आपके टेस्ट बड्स को कैप्चर कर लिया, कंपनियों ने उससे उनके फार्मूलाज ले लीजिए और उन फार्मूला के साथ जो केमिकल मिलाया, आप किसी भी प्रोडक्ट को पढ़िएगा जो पैक्ड आइटम होते हैं खाने के लिए रेडी टू ईट होता है, वो रेडी टू ईट कितना अनहाइजीनिक होता है और वो रेडी टू ईट की क्या मतलब बैड क्वालिटी है, ये भी मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ।
आप देखिए कि आपने कोई चिप्स खाई, कुछ खाया, तो जो आरएनए है वो डीएनए के जेनेटिक कोड को चेंज करके आपको बार बार कहता है कि अब मुझे चिप्स खानी है। एक बार आपने वनीला का कप खा लिया, अब बच्चा रिकमेंड करता है मुझे वनीला ही खाना है। आपने मान लीजिए किसी यहाँ की फुल्की खा ली, अब वो फुल्की रिकमेंड करती है मुझे उसी की ठेले की फुल्की ही खानी है। ये सब क्या है? आपके अंदर वायरस पैदा हो गया। ये वायरस आपको डील कर रहा है, मतलब आप आउट ऑफ कंट्रोल हो गए हैं। अब आप अंडर कंट्रोल ऑफ आरएनए के हैं, ना कि डीएनए के हैं। अब ये जो आरएनए आपको कंट्रोल कर रहा है, इससे आपकी फिजिक खराब हो रही है। ये बच्चों को समझ में नहीं आता, बच्चों को समझ में नहीं आता तो बच्चे कुछ भी खाते हैं, उनको बस ये पता है कि खाने से भूख मिटती है। लेकिन मेडिकल साइंस के स्टूडेंट्स को ये पता है कि क्या खिलाने से हमारा जेब भरता है। तो उन्होंने केमिकल रिएक्शन करके ऐसे टेस्ट बड्स को कैप्चर कर दिया है। एक बार आपकी बॉडी के अंदर कोई वायरस जनरेट हो गया, फिर आप उस वायरस को मिटा नहीं सकते। उसको मिटाने के लिए आचार्यों ने कुछ अलग अलग संसाधन बताए हैं। शरीर को निरोगी करने के लिए वे संसाधन अनशन, अवमोदर, वृत्ति परिसंख्यान, रस परित्याग। तो वो जो जेनेटिक कोड हमारी बॉडी का टूटता रहे, इसके लिए जैन दर्शन में रसी का नियम चलता है। सोमवार को हरी नहीं खाना है, मंगलवार को घी नहीं खाना है, बुधवार को दूध नहीं खाना है, इस दिन नमक नहीं खाना है, इस दिन मीठा नहीं खाना है। तो ये रसी का त्याग क्या कराता है आपकी जिंदगी में कि रसी का त्याग आपके जितने भी टेस्ट बड्स हैं जो डेड हो गए हैं या बहुत ज़्यादा जागरूक हो गए हैं, इसको कंट्रोल करता है। इसको कंट्रोल करने से आपका आरएनए कंट्रोल होता है। आपने उपवास कर लिया, अंदर इच्छा हो रही थी कि नहीं खाना चाहिए, खाना चाहिए, खाना चाहिए, अब कितना खाना है ये नहीं पता, खाना तो है। तो आरएनए आपको डिसाइड करता है। आप दिमाग से कभी भी खाना बंद नहीं करते। आपने हमेशा ये धारणा बना के रखी है कि जब पेट भर जाएगा खाना बंद कर देंगे। बुद्धिमान लोग जब दिमाग भर जाएगा तब खाना बंद कर देंगे। क्योंकि आचार्य सोमदेव सूरी महाराज ने कहा, जो यो मित भुक स बहुभुक, सूत्र लिखा है कि जो कम खाता है वो ज्यादा खाता है। मतलब मतलब ये कि जो कम खाता है वो ज्यादा खाने के लिए ज्यादा दिन तक जिंदा रहता है। लेकिन जो ज्यादा खाता है उसके अंदर के जो वायरस हैं, जो एक लाख करोड़ की संख्या में पेट के अंदर पल रहे हैं, वो वायरस डिसाइड करते हैं कि तुम खाना कब बंद करोगे। लेकिन जब आप धार्मिक संसाधनों को अपना लेते हैं, लेकिन जब आप अपने किसी भी धार्मिक संस्थानों में उत्पन्न होने वाले उन विचारों को जीना शुरू करते हैं, जहां सिखाया जाता है कि हमको हफ्ते में अष्टमी चौदस के दिन एकासन करना है, या फिर हमको सोमवार के दिन हरी नहीं खानी है, मंगलवार को घी नहीं खाना है, या नमक नहीं खाना है, या बूरा नहीं खाना है, दही दूध मीठा नहीं खाना है, तो ये क्या है? ये दोनों प्रकार की प्रक्रिया है। ये इंद्रिय विजय भी कराती है और आपको निरोग भी रखती है।
ये प्रक्रिया हर शासन में नहीं है बंधु, सिर्फ जैन धर्म में सिखाया गया है कि आपको अनशन करना है, आपको भूख से कम खाना है, आपको रसी छोड़ करके रसी का भोजन करना है। ये सारी जीवन शैली आचार्यों की इतनी उदार थी कि जिसके माध्यम से हमको जीवन जीने का एक बहुत अच्छा साधन मिला। हम 120 साल तक जी पाएंगे इन्हीं संसाधनों के कारण। अगर कोई 60 साल में मर गया तो गलती ना धर्म की है ना किसी और चीज की है, गलती तो उसके खान पान और उसके विचारों की है कि तुम 25 साल में 28 साल में तुमको हार्ट स्ट्रोक लगा कैसे, तुमको Hypertension हुआ कैसे, तुम बीमार कैसे पड़े। उसके लिए गुरुदेव ने एक बहुत अच्छा उदाहरण दिया था और मेडिकल साइंस में भी उदाहरण चलता है। जब कभी को रिलेट करते हैं तब समझ में आता है कि गुरुदेव कितना अच्छा समझाते हैं। गुरुदेव ने एक बार कहा कि कभी सोचो, कल्पना करो, क्या कल्पना करो? कल्पना करो कि तुम रोड में जा रहे हो और रोड में जाते जाते तुम्हारे पीछे शेर आ गया या चीता आ गया। अब जैसे ही तुमको पता चलेगा कि तुम्हारे पीछे चीता है, अब तुम क्या करोगे? तुम्हारे बॉडी में जितने भी आर्गन्स हैं, तुम्हारा लीवर है, तुम्हारा ब्रेन है, तुम्हारा पेट है, तुम्हारा पैर है, तुम्हारा हार्ट है, इस सब में जो तुम्हारे भोजन की ऊर्जा जा रही थी, ये सारी की सारी ऊर्जा एकत्रित होकर के तुम्हारे दौड़ने के लिए काम आती है। और तुम्हारा दिमाग बोलता है दौड़ो, कितना तेज, इतना तेज कि चीते से तेज दौड़ो। और आप विश्वास मानेंगे, अगर आपके पीछे शेर भी लगा है, आपको पता है कि कोई बचाने वाला नहीं है, तो आप दौड़ करके शेर से जंग जीत जाते हैं। कैसे जीत जाते हैं कि उसके पीछे आपका मेंटल जो सिंड्रोम है वो काम करता है कि दौड़ो। उस समय आपका लीवर काम नहीं करता, उस समय आपका हार्ट काम नहीं करता, उस समय आपकी आंखों में कुछ दिखाई नहीं देता, उस समय ब्लड में जितनी एनर्जी रहती है वो सिर्फ आपके पैर्स में रहती है, इस बात के लिए कि तुम दौड़ो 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 दौड़ो। तो जिस प्रकार एक शेर पीछे पड़ने पर आदमी इतना तेज दौड़ता है, उसी प्रकार आज की जनरेशन में विचारों का शेर इतना तेज दौड़ता है कि उसके पीछे उसके ऑर्गन्स खराब होते रहते हैं। तो जो स्कूल में पढ़ने वाले बच्चे हैं जो हाइपर टेंशन ले लेते हैं, बहुत ज़्यादा सोचने लगते हैं, और इनके अंदर पेट में जाने वाला भोजन जंक फूड रहता है या प्रदूषित पानी रहता है। मान लीजिए आप नल का पानी पीते हैं, तो नल के पानी में आपको पता हो या नहीं पता हो, शायद पता है, मैंने पहले भी बताया है इस बात को, कि एक एल्बुमिन सॉल्वेंसी करके एक घटना घटती है। <clears throat> रासायनिक घटक होते हैं। टंकी में जो पानी कहीं से स्टोर करके लाया गया है उसको प्यूरिफाइड करने के लिए उसमें केमिकल डाल दिया, उसमें ब्लीचिंग पाउडर डाल दिया। ब्लीचिंग पाउडर डालने से पूरा का पानी का जितना डस्ट और वायरस थे वो उसमें नीचे बैठ गए, लेकिन उसमें ब्लीचिंग पाउडर मिक्स हो गया पानी में। अब पानी में जब ब्लीच मिक्स हो गया है तो ब्लीच मिक्स होने के बाद जब वो पानी पानी की टंकी से फ्लो में नीचे छोड़ा जाता है, तो जितने भी जो पाइपलाइंस होती हैं, इन सारी पाइपलाइंस में जो आपने पाइपलाइन देखी होगी लोहे की जो होती है, वो प्रॉपर लोहा नहीं होता है, उसमें नौ दस प्रकार की धातुएं मिलाई जाती हैं।
तो 9-10 प्रकार की धातु को मिला करके वो बनाते हैं, क्योंकि अगर प्रॉपर लोहा होगा, क्योंकि वो पूरे नाल, नल का पानी जो होता है वो नाली के अंदर से आता है, पाइपलाइन पूरी नालियों के अंदर होती है, तो नाली के अंदर प्रॉपर 100 टाइम पानी में डूबे रहने के कारण लोहा बहुत जल्दी जंग खा जाता है। लेकिन पानी की पाइपलाइन इतनी जल्दी जंग नहीं खाती, अंदर से भी पानी है, बाहर से भी पानी में पड़ा है, उसके बाद भी जंग नहीं खाता। लेकिन क्या होता है कि जब ब्लीचिंग पानी, ब्लीचिंग पाउडर के साथ मिक्स पानी जब आपकी उस पाइपलाइन से चलता है, तो उस में जो 8 प्रकार की अलग अलग धातु हैं, जिसमें जस्ता मिला हुआ है, कॉपर मिला हुआ है, तांबा मिला हुआ है और भी मिले हैं, तो उसमें से ब्लीचिंग पाउडर जस्ता के साथ एक रासायनिक प्रक्रिया को करने के साथ आपकी बाल्टी में आकर के खड़ा होता है। और उस प्रदूषित पानी को पीने पर महिलाओं को 286 प्रकार का स्किन के अंदर और बॉडी के अंदर cancer पैदा होता है। मतलब अगर किसी स्वस्थ महिला को cancer हो रहा है, उसके पीछे सबसे बड़ा कारण है वो नल का पानी पी रही है। उसके लिए cancer पेशेंट्स के लिए या फिर किसी भी प्रकार के रोगी के व्यक्ति के लिए ये एफर्ट किया जाता है कि या तो आप बारिश का पानी लेना पसंद करें, या फिर आप जो है नीचे से बोरिंग का या कुएं का पानी, बोरिंग का भी नहीं, कुएं का पानी लेना पसंद करें, क्योंकि कुएं के पानी में बहुत दूर दूर तक सिर्फ मिट्टी रहती है और इतने पतले उसमें जर्म्स को मारने के लिए जो छोटे छोटे क्षेत्र बने होते हैं, पूरा पानी प्यूरिफिकेशन होकर के आता है। तो रोगी व्यक्ति या तो कुएं का पानी ले, अगर न कुएं का पानी उसको मान लीजिए प्योर नहीं मिल रहा है, अगल बगल रहने के कारण कुछ खराब हो जाता है, तो फिर वो रोगी व्यक्ति जो है बारिश के पानी के साथ अपने रोग को ठीक करेगा तो बहुत जल्दी ठीक हो जाएगा। लेकिन घर के अंदर सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है, जो आपका आरएनए बॉडी का चेंज कर रहा है, वो कौन चेंज कर रहा है? तो एल्बुमिन सॉल्वेंसी के साथ जो आप नल का पानी पीते हैं, जो ब्लीचिंग पाउडर से मिक्स होने के कारण आपकी बॉडी में cancer पैदा करता है, कोलाइटिस पैदा करता है, आंतों में बीमारी पैदा करता है या दर्द पैदा करता है, या फिर आपके आंख में cancer पैदा करता है, बहुत जल्दी आपको आंख से आपको चश्मा चढ़ जाता है। इन सब चीज़ों के पीछे जो कारण है बंधुओं, वो आरएनए है, और उस आरएनए के पीछे का कारण है ये आपका प्रदूषित पानी। भोजन की शुद्धता इस जीवन में अति आवश्यक। आपने कोई मांसाहार किया तो उससे जो कंज्यूम आपकी बॉडी कर रही है आरएनए, उससे आपका डीएनए चेंज हो रहा है, उससे आपकी जिंदगी अलग हो रही है। आपने कोई जंक फूड खाया, जंक फूड खाने पर क्या हुआ, जंक फूड की क्वालिटी और बताना चाहूं, आपको अच्छा लगेगा सुन करके। आपने किसी पैकेट में पढ़ा होगा बेस्ट बिफोर 6th month, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है? और दूसरा एक शब्द और पढ़िएगा, पहले लिखा रहता था made from vegetable oils only, अब लिखा आता है made from healthful oil only. ये फर्क है। हेल्थफुल ऑयल क्या है आप देखिए, आपको बताएं कि आगरा में, ग्वालियर में स्लॉटर हाउस बहुत सारे हैं, उसमें जितने भी सुअर, गाय, भैंस मारी जाती हैं स्लॉटरिंग करने के बाद, उनके पूरे प्रोटीन को बड़े-बड़े कड़ाहों में उबाल दिया जाता है।
उबालने पर अंदर का पूरा मांस जो है वो बिल्कुल तरल पदार्थ तेल के जैसा ऊपर लहलाने लगता है। उसको कंटेंट में भर करके और वो आपके तेल में पाम के पाम के बाद सबसे सस्ता मिलता है तो वही मिलता है, तो उससे कई लोग चिप्स तलते हैं। तो जब ऐसे लोग गंदे तेल से चिप्स तलते हैं, कुछ और नमकीन बनाते हैं, कुछ और करते हैं, तो वो सीधा सीधा ये नहीं लिख सकते कि made made from vegetable oil, तो उनने अपने उसमें लिख दिया made from healthful oil only. अब ये हेल्थफुल है कि हार्मफुल है, ये हमको डिसाइड करना है। अब हमने देखा कि कोई पैकेट है, उस पैकेट में मान लीजिए आप चिप्स लेते हैं या फिर आप नमकीन लेते हैं या फिर आप हल्दीराम का ही खाते हैं, कुछ भी खाते हैं, तो उसमें लिखा है कि इसकी लाइफ टाइम्स लिखा है सिक्स्थ मंथ, किसी किसी का लिखा है बेस्ट बिफोर ट्वेल्थ मंथ, किसी किसी में लिखा रहता है best before two years, ready to eat. आप खा रहे हैं, वो आपके बॉडी में जाकर के क्या इफेक्ट कर रहा है, आप आश्चर्यचकित हो जाएंगे कि मान लीजिए आपने किसी कंपनी का एक पैकेट खोला पांच रुपए का, आपको भुजिया खाना था, आप रास्ते में चलते चलते आपने पैकेट लिया, भुजिया खा लिया, ब्रेड खा लिया, या फिर आपने कोई समोसा खा लिया, कुछ भी खा लिया, उसकी उन्हें लाइफ लिख दी कि छह महीने का है। अब आपने पेट के अंदर डाला, आपको लगता है कि जिसके पैकेट में यह लिखा गया था कि इसकी लाइफ छह महीने की है, वो खाते साथ ही वो डेड हो जाएगा? आपको ऐसा लगता है? आप आश्चर्य मानेंगे कि आपने मान लीजिए कोई भुजिया पैकेट में खोल करके खाया, कोई नमकीन खाया, कोई स्वीट्स खाया, कोई कोल्ड ड्रिंक्स पिया, जिसमें लिखा था कि बेस्ट बिफोर सिक्स्थ मंथ या फिर इसका life time period, expiry date, दोनों अलग अलग तरीके हैं। एक लिखते हैं बेस्ट बिफोर सिक्स्थ मंथ और एक लिखते हैं उसमें एक्सपायरी डेट इसकी क्या है। तो वो उसके पहले आपके पेट में जाने के बावजूद भी एक्सपायर नहीं होगा। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। आपने सेब खा लिया, उसमें एक्सपायरी डेट लिखी है कि आठ महीने बाद एक्सपायर होने वाला है। आपको लगता है कि हमने ये सेब खाने पर हमारी आंतों ने इसको पचा लिया और पचाने के बाद हमने इसका सेंस निकाल लिया। आपके सिर्फ टेस्ट बड्स प्रभावित हुए हैं, आपका सिर्फ आरएनए प्रभावित हुआ है, और उसी गंदे खाते हुए नमकीन के कारण आपकी बॉडी के अंदर अनेक दूसरी प्रकार की डिसीज पैदा हुई है। वे डिसीज कैसी हैं, किस स्तर तक हो सकती हैं, आप कल्पना नहीं करेंगे कि जो कम उम्र में लोगों पैरालाइज्ड होने लगे हैं, किसी को पैरालिसिस होता है, वैक्स फॉल्सी हो जाता है, चेहरा आंख टेढ़ी हो जाती है और आंख सोते हुए भी एक आंख ऐसी खुली रहती है बंधु, कभी आप देखिएगा, जिसको लकवा लग जाता है जिसको आप कहते हैं, और शांति धारा में जिसके लिए अपस्मारीन कहते हैं, अपस्मार कहते हैं, अपस्मार की बीमारी है, शांति धारा पढ़ते बाद उसके लिए गंधोदक का प्रयोग भी किया जाता है। तो जब ये डिसीज होती है, आपको लकवा लग गया है या कुछ और लग गया है, उसके पीछे का सबसे बड़ा कारण है आपकी लाइफस्टाइल में पैक्ड फूड आइटम बहुत सारे हैं, जिसको आप जंक फूड कहते हैं। और आचार्यों ने साफ साफ लिखा था कि जो आपका साधु खा सकता है वो आप खाएंगे तो स्वस्थ रहेंगे, जो आपका साधु नहीं खा सकता वो आप भी नहीं खा सकते। साधु क्या खाता है जैन समाज के लोग बहुत अच्छे से जानते हैं, और उसमें भी हमको बार बार चेंज करना पड़ता है। जैसे बहुत सारे साधु हैं, साध्वी भगवंत हैं, उनका एक स्टाइल बन गया है। आपने देखा होगा अभी बहुत सारे साधु या साध्वी भगवंतों को भी आ, cancer होने लगा है, यूट्रस का प्रॉब्लम होने लगा है, या फिर किसी और चीज़ में डिसीज होने लगी है। तो उसके पीछे का भी एक बहुत बड़ा कारण है कि हम एक जैसा भोजन ही रोज करते हैं, जबकि जैन साधुओं की एक बहुत अच्छी खासियत रहती है कि वो रोज किसी दूसरे दूसरे घर में जाते हैं, तो दूसरे दूसरे घर में अलग अलग प्रकार का भोजन मिलता है, अलग अलग प्रकार का हाथ मिलता है, जिस कारण उनके कभी भी शरीर में रोग पना पनपते नहीं। कल मूंग की दाल मिली थी, आज उड़द की मिल गई। कल उनके यहाँ रोटी मिली थी, आज इनके यहाँ बाटी मिल गई। किसी के यहाँ गए थे तो लौकिक सब्जी मिली थी, आज इनके यहाँ परवल की मिल गई। उनके यहाँ गए थे तो दाल में नमक डाला था, इनके यहाँ दाल में नमक डालना भूल गया। नहीं समझे? ऐसा तो जो फर्क पड़ता है, उस फर्क पड़ने से क्या होता है कि अंदर का जो आरएनए है वो हंड्रेड टाइम्स कंट्रोल में रहता है। कि जो आरएनए ने डिमांड किया, भाई आज मुझे कचौड़ी खानी है, अंदर से आरएनए बोल रहा है, आप नहीं बोल रहे हैं, आप नहीं बोल रहे हैं कि फुल्की खानी है। उस फुल्की कारण जो आपके अंदर आरएनए पैदा हो गया है, जो बैक्टीरियाज पैदा हो गए हैं, वो बैक्टीरिया आपके दिमाग को कंट्रोल कर रहे हैं। फिर बैक्टीरिया आपसे कह रहा है कि चलो पिज्जा खा के आते हैं, फुल्की खा के आते हैं, कुछ खा के आते हैं। तो साधु के साथ भी होता है, साधु के अंदर भी शुद्ध भोजन करने के बावजूद भी आरएनए तो बनता है, और वो आरएनए बनता है तो आरएनए बनने के कारण जो है उसके अंदर मान लीजिए रिकमेंड हुआ कि आज कचौड़ी खाने की इच्छा है या फिर आज डोसा खाने की इच्छा है, तो उससे इच्छा तो है लेकिन उसने बोली नहीं। अब दिमाग में है चौके में डोसा डोसा मिलता तो अच्छा रखता, मान लीजिए हो गया किसी के दिमाग में आ गया तो, लेकिन चौके में जाने के बाद आपको दाल रोटी मिली। अब दाल रोटी मिली, आप दाल रोटी चावल खा करके आ गए। अब क्या हुआ कि जो आरएनए आपके अंदर वायरस जो अंदर पैदा बैठा हुआ था और जो आपके मेंटल में बार बार ये संकेत भेज रहा था कि मुझे डोसा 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 डोसा, और जैसे ही आपके पेट के अंदर दाल रोटी गई, वो आरएनए वहां से खिसकने लगा। अब उस आरएनए के डेड पीरियड स्टार्ट हो गए, और जैसे उसके डेड पीरियड स्टार्ट हो गए, ठीक उसी तरीके से आप धीरे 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 करके स्वस्थ होना शुरू हो गए। तो स्वस्थ होने की यह भी एक बहुत बड़ी प्रक्रिया है कि साधु कभी भी भोजन करता है मौन पूर्वक करता है, जिसकी फिक्स डाइट होती है कि मुझे दाल रोटी सब्जी और ये ये चीज़ चाहिए है। ये लोग भी जिंदगी में बीमार हो जाते हैं, इनको सबसे बड़ा पेट की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा होती है। और आरएनए एक बार डिस्टर्ब हुआ तो फिर चेहरे का कलर बदलने लगता है, फिर आपके रंग, आपके पूरे रूप रंग में धीरे धीरे करके बदलाव आना शुरू हो जाता है। बंधु, ये सारी प्रक्रियाएं हमको जैन दर्शन में आने के बाद देखना जानना जरूरी है, क्योंकि हमारे आचार्यों ने इन सारे शब्दों को, इस पूरी व्यवस्था को लिखा है।
उन्होंने कहा है कि तुमको अगर स्वस्थ रहना है तो रस परित्याग का नियम लो। तुमको अनशन, अवमोदर, वृत्ति परिसंख्यान, रस परित्याग, विविक्त संयासन, काय क्लेशा, बाह्यम तपा, इसको स्वीकार करो। हम इसको भूल गए क्योंकि आज हमारी जनरेशन बहुत पढ़ी लिखी है तो इन शब्दों का अर्थ नहीं जानती, इसलिए मैं इस शब्द को थोड़ा सा बदल करके बताने की कोशिश कर रहा हूं। फिर घर के अंदर जो वो एक प्रोग्रेसिव लाइफस्टाइल चलती है हमारे यहाँ की क्रिश्चियंस में, जो माँ बहनें करती हैं कि आज माँ बहनें हैं, व्रती हैं, दारी हैं, तो उन्हें नमक नहीं खाया, बूना नहीं खाया, शक्कर नहीं खाया, या फिर करे दिन पड़ते हैं तो उसके यहाँ आप गेहूं की खीर खाते हैं, कभी आपको बिना उसका मिलता है। इन सब चीज़ों के पीछे विज्ञान है कि आपको घर के अंदर मिलने वाला, मान लीजिए राखी के दिनों में गोटा खाया जाता है जो मावे का और मैदे का आटे का मिला करके बनाते हैं, उससे भी आपकी बॉडी फिजिक बहुत कंप्लीटली फ्रेश रहती है। अब जैसे उड़द के दिन खाने के आ गए राजमास कि मान लीजिए किसी को दिल की प्रॉब्लम हो रही है या फिर बहुत ज़्यादा कमज़ोर है, तो इन ठंडी के दोनों में वो उड़द का प्रयोग करके अपने आप को पुष्ट कर लेता है। तो एक पूरा विज्ञान है जैन धर्म में, ये हर धर्म में नहीं है, लेकिन हर धर्म का व्यक्ति इस बात को सुन रहा है। तो उससे मैं ये कहना चाहता हूं कि आप अपने आप को व्यवस्थित रखने के लिए कुछ ऐसी कलाएं जो रिलीजन से रिलेटेड नहीं है लेकिन आपकी फिजिक्स से रिलेटेड है, आपको स्वीकार कर लेनी चाहिए। हमेशा रोज अलग अलग भोजन करने की कोशिश करिए कि भोजन कितना जरूरी हो गया। अब आपकी जो लाइफस्टाइल है वो कैसी है कि आपकी बॉडी में जो आरएनए बनता है वो किस किन कारणों से बनता है, आप देखिएगा। किसी को रजनीगंधा पसंद है, किसी को माड़ीचंद पसंद है, किसी को पान पराग खाना पसंद है, किसी को कोई और जो गुटखा है वो पसंद है। अब ये गुटखा आरएनए बनाता है, अंदर एक चुलुक पैदा होती है जिसको आप लोग कहते हैं भैया बहुत देर हो गई चाहिए। फिर किसी को स्मोकिंग की आदत है, फिर मान लीजिए किसी को अल्कोहल लेने की आदत है, किसी को जंक फूड खाने की आदत है, किसी को नॉन वेज खाने की आदत है, किसी को आइसक्रीम खाने की आदत है, किसी को कोल्ड ड्रिंक्स पीने की आदत है, या फिर किसी को जो है वो प्रदूषित एनहाइजीन भोजन करने की आदत है। मान लो उस नाले के ऊपर जो चाट का ठेला लगता है, भले वो किसी भी साहब का हो, खड़ा कहाँ पर है? घूरे के ऊपर। अब वो पूरा एनवायरनमेंट प्रदूषित है, उससे आपकी बॉडी के अंदर पूरा आरएनए जा रहा है, आपके बॉडी के अंदर नपुंसकता बढ़ रही है, आपकी बॉडी के अंदर सोचने समझने की शक्ति कम हो रही है। आपका बच्चा जो है वो जो हाइपर एक्शन में रहता था या फिर बहुत ज़्यादा विद्वान बन सकता था, वो विद्वत्ता नष्ट हो रही है। इससे जाति संकरता भी पैदा हो रही है, कुलगोत की अशुद्धि भी हो रही है, और साथ ही साथ शरीर और अंदर का स्वास्थ्य पूरा बिगड़ रहा है। फलतः परिणाम कुछ और ही निकल रहा है। और आपकी पूरी फिजिक को बिगाड़ने बिगाड़ने के लिए बंधु एक बात और कहना भूल गया मैं कि फिजिक को बिगाड़ने के लिए अल्कोहल, स्मोकिंग, जंक फूड, मांसाहार, pizza, burger, cold drink, pastry, ice cream, ये सारी चीजें तो खराब करती ही हैं। पूरे शरीर को एक और चीज खराब करती है, वो है एंटीबायोटिक।
एंटीबायोटिक क्या करती है आप इसको भी देखिएगा कि जैसे मान लीजिए आपने आपको कोई बीमारी हो गई, आपको Migraine हो रहा है, या फिर मान लीजिए आपकी पीठ में दर्द है, या फिर आपको बुखार आ गया, तो आप किसी डॉक्टर को दिखाने जाते हैं। डॉक्टर को दिखाने जाते हैं तो डॉक्टर आपको चार गोली लिखता है। उस चार गोली में एक एंटी एलर्जिक या एंटीबायोटिक जरूर होती है। दो गोली लिखेगा रोग को मारने की, और फिर एक गोली ऐसे लिखेगा कि इस रोग को मारने वाला ये जो हमने दवाई दी है इससे उत्पन्न होने वाले रोग को मारने के लिए वो एक एंटीबायोटिक जरूर लिखता है। तो बॉडी को बिगाड़ने का सबसे बड़ा काम एंटीबायोटिक भी करती है, जबकि डॉक्टर्स जो होते हैं वो एंटीबायोटिक तो लिख देते हैं, लेकिन वो आपको प्रीबायोटिक और प्रोबायोटिक के बारे में बिल्कुल नहीं बताते। वो ये नहीं बताते कि बायोटिक की फैसिलिटी में तीन अलग अलग कंटेंट होते हैं जिसको आप प्रीबायोटिक, प्रोबायोटिक एंड एंटीबायोटिक कहते हैं। तो डॉक्टर ने एंटीबायोटिक लिख दी। अब किसी डॉक्टर साहब ने हमको बताया कि आजकल एंटीबायोटिक के साथ ही प्रोबायोटिक मिल करके आता है। तो एंटीबायोटिक के साथ प्रोबायोटिक मिलकर के आता होगा, लेकिन प्रीबायोटिक तो मिलकर के नहीं आता ना। प्रीबायोटिक के लिए हमको खुद अपने आप को सॉल्व करना पड़ता है। तो कभी आपने देखा कि जब आप बहुत ज़्यादा बीमार होते हैं तो डॉक्टर साहब से कहता है कि आपको फ्रेश फ्रूट्स लेने हैं और फ्रूट्स भी थोड़ा थोड़ा लेना है। वो क्या करता है कि जैसे मान लीजिए आपने एक बहुत साफ सुथरा व्यवस्थित एंड हाइजीन और आपके बिना पेस्टिसाइड वाला, जिसको आप कहते हैं ऑर्गेनिक, ऐसा आपने मान लीजिए एप्पल लिया, तो एप्पल आपने एक एप्पल खाया, एप्पल खाने के बाद एप्पल आपकी बॉडी में डिसॉल्व होने में उसको बहुत न्यून कम समय लगेगा। तो रोगी को एप्पल दे देते हैं, रोगी को बनाना दे देते हैं, रोगी को थोड़ा सा दूध दे देते हैं। लेकिन इसमें भी देखा जाता है कि ये अगर ऑर्गेनिक हैं तो काम करते हैं, अगर वो पेस्टिसाइड वाले हैं तो फिर वो आपके बॉडी के अंदर एक ऐसा आरएनए बनाते हैं जिसके माध्यम से आपका फिजिक फिर खराब होने लगता है। फिजिक खराब होता है, आप बर्बाद होते चले जाते हैं। और महाराज यशोद बिल्कुल भी नहीं चाहते थे कि मैं जिस पुत्र को पैदा करूं उसका शरीर और मानसिकता खराब निकले, क्योंकि उनको पूरा राज्य चलाना था। आपको अगर अपना घर भी चलाना है बंधुओं, अगर आपको अभी संतान पैदा करनी है या आप संतान पैदा करना चाह रहे हैं या आप अपने जीवन में गृहस्थ जीवन में प्रवेश कर रहे हैं, तो इस उद्बोधन को बहुत दूर तक पहुंचाने की कोशिश करिएगा, समझने और समझाने की कोशिश करिएगा कि एंटीबायोटिक खाने से आपकी बॉडी में जो पेट में जो आरएनए बने होते हैं वो एक साथ बाहर निकलते हैं। तो अब आप कहते हैं महाराज, डॉक्टर साहब से कहते हैं डॉक्टर साहब आपने गोली दी थी लेकिन गोली खाने से दस्त लग गया। अब दस्त क्या लग गया? दस्त वो वही चीज है कि आपकी पेट के अंदर इंटेस्टाइन में जो बहुत सारा आरएनए बना हुआ था, कंट्रोल था, जिसकी काउंटेबल संख्या एक सौ लाख करोड़ तक थी, उसमें से एंटीबायोटिक की गोली देने पर वे आरएनए वहां पे मर करके बाहर निकलने लगे। अब वे मर करके आपका जो स्टूल होता है, जिसको आप स्टूल को क्या कहते हैं, शौच, मल कहते हैं ना, तो जो आप सुबह सुबह मल त्याग करते हैं बंधुओं, उन सारे मलों में आपको बड़ा आश्चर्य होगा कि 60% तक आरएनए होता है, या जीवित या डेड।
मतलब मल में सिर्फ भोजन नहीं होता है, मल में 60% वो बैक्टीरिया होते हैं जो आपकी बॉडी को चला रहे होते हैं, जो एवरीडे आपकी बॉडी से बाहर निकलते हैं। लेकिन ये डिटॉक्सिफिकेशन की प्रक्रिया एक नेचुरल स्टेज पे होती है। एक डिटॉक्सिफिकेशन जो है हम लोग अष्टमी और चतुर्दशी को करते हैं। जब सूर्य की या चंद्र की स्थितियां आगे पीछे होती हैं तो जैन दर्शन में या फिर आपके भारतीय दर्शन में अष्टमी और चतुर्दशी के व्रत माने गए हैं, या अष्टांगा के व्रत माने गए हैं, या पर्युषण के व्रत माने गए हैं। इन दिनों में जब आप किसी भी बाहर के प्रकार का भोजन, कोई भी प्रकार की मेडिसिन, इन सब चीज़ों को छोड़ देते हैं तो बॉडी ऑटोमेटिकली डिटॉक्सिफिकेशन की ओर चली जाती है और आप स्वस्थ होना शुरू हो जाते हैं। लेकिन हम इतना ज़्यादा पढ़े लिखे हो गए हैं कि हम मेडिकल साइंस की इस भाषा को ना सीखना और समझना चाहते हैं, ना जानना चाहते हैं, और ना हमने कभी जानने की कोशिश की। हमने तो बस उतनी कोशिश की जितना हमको टीवी एड में दिखाया गया। टीवी एड में दिखाया कि लेज चिप्स खाने से ऐसा होता है, अंकल चिप्स खाने से ऐसा होता है, फलानी कंपनी का पिज्जा, फलानी कंपनी का जोमेटो, इसका स्विगी, इसको हमने एक मारा, बुलाया, खाया। लेकिन आपको पता चला कि स्विगी का भोजन कराते करते आप सुअर के जैसे हो गए। स्विगी और शुगर में कितना अंतर है बताओ? शब्द करीब करीब मिलते जुलते मिलते हैं। आपने वहां का भोजन किया और आपका फिजिक धीरे धीरे खराब होना शुरू किया, आपकी पूरी बॉडी का डीएनए चेंज हो चुका है। आज आपकी पूरी बॉडी को चलाने वाला आरएनए है और आरएनए को चलाने वाले टेस्ट बड्स हैं, और उन टेस्ट बड्स को चलाने वाली बहुत बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां हैं। आज बच्चे को अपनी माँ के हाथ का भोजन बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। आज बच्चे को घर के अंदर रहने के बावजूद बच्चा चाहता है, रिकमेंड करता है कि हम एक हल्दीराम की थाली बुला लेते हैं, उनका बहुत टेस्टी रहता है। वही पूड़ी माँ बनाती है और वही गर्म पूड़ी आपको हल्दीराम के स्टॉल पे मिलती है। फिर उस पूड़ी और इस पूड़ी में टेस्ट कैसे अंदर है? क्योंकि उस भोजन में जो प्रिजर्वेटिव डाला गया है उसकी लाइफ सिक्स मंथ की है, और पेट में डालने के बाद जब आप उस प्रिजर्वेटिव को पेट के अंदर डालते हैं और खाते हैं तो आप सोचिए कि ये पच गया, ये पचा नहीं है, वो बिना पचा हुआ भोजन आपके ब्लड में मिल जाता है। फलता है आपको बाहरी शरीर में होने वाली डिसीज पैदा होती है, जो आपका साइनस भी होता है, ओरल प्रॉब्लम भी होती है, बदबू भी होती है, बहुत सारी चीज़ें होती है। इन सब चीज़ों को आप जानने का, समझने का प्रयास करेंगे। लेकिन मैं ऐसा मानता हूं कि आपको मेरे को सुनने की आदत पड़ गई है, आप मुझे सुनते हैं, तो मैं ये मैं ऐसा चाहूँगा कि आप इस संदेश को दूर तक पहुंचाएं और अपने बच्चों को और बेटियों को तैयार करें इस बात के लिए कि वो अपना जेनेटिकल जो डीएनए है उसको चेंज ना करें और आपकी बॉडी को चलाने वाला डीएनए ना होकर के आरएनए है। आरएनए को चलाने वाली बड़ी बड़ी मल्टीनेशनल कंपनियां हैं जो आपके टेस्ट बड्स के साथ में आने के कारण जो है आज पूरा वातावरण बदल गया है और जिससे हमारी जीवन शैली भी बदल गई है। अगर आपको एक नई और अच्छी संतान पैदा करनी है तो सबसे पहले भोजन की शुद्धता की ओर हम ध्यान देंगे, अल्कोहल छोड़ेंगे, स्मोकिंग छोड़ेंगे, बाहर का खाना छोड़ेंगे, जंक फूड खाना छोड़ेंगे, प्रदूषित पानी को पीना छोड़ेंगे, नल का पानी पीना छोड़ेंगे, और जो अनहाइजीनिक स्पेस पर जो भी फूड लगाए जाते हैं, स्टॉल लगाए जाते हैं, इसमें खड़े होकर के हम किसी भी तरीके से अपने शरीर और मानसिकता को दूषित ना करें। ऐसी भावनाओं के साथ महाराज यशो चंद्रमती को जो समझा रहे थे वो मैंने आपको समझाने का प्रयास किया। मैं जहाँ तक भी सफल हूँ अपनी देशना को सफल मानता हूँ। गुरुदेव का आशीर्वाद साथ में है, आप लोग इसको समझने का प्रयास करें। इन्हीं शब्दों के साथ अहिंसा परमो धर्म की। भगवंत गुरुदेव श्री विद्यासागर जी मुनि महाराज की।